नमस्कार, मैं प्राची गुप्ता, लालबाग गर्शिंटर कॉलेज के यूट्यूब चानल की अपनी संगीत की कख्षा में आप सब का स्वागत करती हूँ बच्चों, आज की कख्षा में हम जब ताल की तिगुन बनाना सीखेंगे तिगुन के लिए भी हमें काम वही करना है जिकने विभाग होते हैं ठेके में हमने उतना ही विभाग लिखे और उसमें वही वही मात्राएं लिखी हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, एक और आप हमने वही चेने लगा लिए पहली मात्रा पे सम, तीसरी मात्रा पे दूसरी ताली, छटी मात्रा पे खाली और आटवी मात्रा पे तीसरी ताली पहली मात्रा के नीचे वापस समा जाएगा अब आपको याद है ना कि दुगुन बनाया था तो दो बार सारे जोड़े लिखे थे सारे बोल लिखे थे तिगुन बनाने के लिए हम तीन बार सारे बोल लिखेंगे हमने पहले सही लिख कर रख रखा है धीना धी धीना तीना धी धीना एक बार फिर ये दो बार और यहां से ये तीन बार दुगुन था, दो दो के जोड़े बनाए थे ये तीगुन है, तो तीन-तीन के जोड़े बनाएंगे यह याद रखेगा, यह कॉमा हमने सिर्फ इसलिए लगाया है कि हमें याद रहे कि एक बार का बोल यहां खतम हुआ और यहां से दूसरी बार जो बोल लिखना शुरू किया है वो शुरू हुआ, वरना जोडे बनाते समय हमें इस कॉमा का ध्यान नहीं रखना है, एक के बाद एक नमबर हमें एक साथ लेते जाने हैं, तीन-तिन के जोडे में, अब हमने से गिना, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, तसी नमबर चाहिए थे, हम इने नमबर दिया, वान, टू, त्री, फूर, फाइब, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन, और जो ती, तीस्रे में आया, ना, धी, धी, ना, धी, धी, चोथे में आया, ना, धी, ना, पांच, वे में आया, धी, धी, ना, धी, धी, ना, छटे में आया, ती, ना, धी, ना, धी, चात्वे में आया, धी, ना, धी, धी, ना, धी, और आठवे में हुआ ना धी धी तो आठवे में लिखा हमने ना धी धी फिर नवे में आया ना ती ना और दसवे में आया धी धी ना तो हमने दसवे के नीचे लिख दिया धी धी ना आपने देखा ना कि मैंने मार्जिन के इस तरह पहला विभाग बना लिया क्योंकि अब हम हमारी तीन जब ताल की तिगुन है तो इसे लिखने का ये तरीका है जो मैं आशा करती हूं अब आपको समझ में आ गया होगा हम आप से अब अगली कक्षा में मिलेंगे